ओम शान्ति आज की तारीख है चोबीश आठ पंद्रा तो मीठे मीठे बाप दादा कहते हैं मीठे बच्चे जितना समय मिले एकान्त में जाकर याद की यात्रा करो जब तुम मन्जिल पर पहुँच जाएंगे तब ये यात्रा पूरी हो जाएगी प्रश्न है आज का संगम पर बाप अपने बच्चों में कौन सा गुण भर देते हैं जो आधा कल्प तक चलता रहता है उत्तर है बाप कहते हैं जैसे मैं अती स्वीट हूं ऐसे बच्चों को भी स्वीट बना देता हूं तो सभी स्वीट बने हो न आद यदी नहीं बने कम बने हैं तो रोज पुर्शार्थ करें अधीक से अधीक स्वीट बनने का तो देवताएं बहुत स्वीट हैं, तुम बच्चे अभी स्वीट बनने का पुर्शार्थ कर रहे हो, जो बहुतों का कल्यान करते हैं, जिनमें कोई शैतानी ख्यालात नहीं हैं, वो स्वीट हैं, उन्हें ही उच्च पद प्राप्त होता है, और उनकी ही फिर पूजा होती है अब मुरली शुरू हो रही है, ओम शान्ती, बाप बैठ समझाते हैं, कि इस शरीर का मालिक है कौन आत्मा, ये पहले समझना चाहिए, क्योंकि अभी बच्चों को ज्ञान मिला है, पहले पहले तो समझना हैं, कि हम आत्मा हैं, शरीर से आत्मा काम लेती है, पार्ट बजाती है, तो ऐसे ऐसे ख्यालात और कोई मनुष्य को आते नहीं, क्योंकि वे सभी देह अभिमान में हैं, यहां इस ख्यालात में बिठाया जाता है, कि मैं आत्मा हूं, और ये मेरा शरीर है, और मैं आत्मा परम पिता परमात्मा की संतान हूं, और ये याद ही गड़ी गड़ी भूल जाती है, तो ये पहले पूरी याद करनी चाहिए, बाबा कहते हैं, यात्रा पर जब जाते हैं, तो कहते हैं कि चलते रहो, तुमको भी याद की यात्रा पर चलते रहना है, यानी याद करना है, याद नहीं करते, गोया यात्रा पर नहीं चलते, देह अभिमान आता है, देह अभिमान से कुछ न कुछ विकर्म बन जाता है, ऐसे भी नहीं कि मनुष्य सदै विकर्म ही करते हैं, फिर भी कमाई तो बंद हो जाती है न, इसलिए जितना हो सके, याद की यात्रा में बाबा कहते हैं कि धीला नहीं पड़ना चाहिए, एकांत में बैठ अपने साथ विचार सागर मन्थन कर, पॉइंट से निकालनी होती है, कितना समय हम बाबा की याद में रहे, मीठी चीज होती है, तो मीठी चीज की याद पड़ती है न, अच्छा आगे बाबा कहते हैं कि बच्चों को समझाया है कि इस समय सभी मनुष्य मात्र एक दो को नुक्षान ही पहुँचाते हैं, सिर्फ टीचर की महिमा बाबा करते हैं, उनने कोई कोई टीचर खराब होते हैं, नई तो टीचर माना टीच करने वाला, मैनर्स सिखलाने वाला, जो रिलिजियस माइंडेड, यानि अच्छे सोभाव के होते हैं, तो उनकी चलन भी अच्छी होती हैं, बाप अगर शराबाती पीते हैं, तो बच्चों को भी वह संग लग जाता हैं, इसको कहेंगे खराब संग, क्योंकि रावन राज्य है ना, राम राज्य था, तो जरूर परन्तु वो था, तो कैसा था, कैसे स्थापन हुआ, ये वंडर्फुल मीथी बातें, तुम बच्चे ही जानते हो, स्वीट, स्वीटर, स्वीटेश्ट कहा जाता है ना, तो बाबा कहते हैं, कि बाप की याद में रहकर ही, तुम पवित्र बन और पवित्र बनाते हो, बाप नई स्रिष्टी में नहीं आते हैं, स्रिष्टी में मनुष्य, जानवर, खेती, बाड़ी, आदी, आदी सब होता है, मनुष्य के लिए तो सब कुछ चाहिए ना, शास्त्रों में प्रलय का वृत्तान तो भी रौंग है, प्रलय होती ही नहीं, ये श्रिष्टी का चक्र फिरता ही रहता है, तो बाबा कहते हैं कि बच्चों को आदी से अंततक ख्याल में रखना है, मनुष्यों को तो अनेक प्रकार के चित्र याद आते हैं, मेले मलावडे याद आते हैं, वो सभी हैं हद के और तुम्हारी है बेहद की याद, बेहद की खुशी और बेहद का धन, हां सभी के पास है ये सब बाते हैं, तो बेहद का बाप है ना, तो हद के बाप से हद का मिलता है, तो बेहद के बाप से हमें बेहद का सुख मिलता है, सुख होता ही है धन से, अब धन तो वहाँ अपार है, सब कुछ वहाँ सतो प्रधान है, तुम्हारी बुद्धी में है कि हम सतो प्रधान थे फिर बनना है अब ये भी तुम जानते हो अभी कि तुम्हारे में भी नंबर वार है कोई स्वीट है कोई स्वीटर है कोई स्वीटेश्ट है ना बाबा से भी कई स्वीट होने वाले हैं वही फिर उंच पद भी पाएंगे बाबा कहते हैं जो जितना स्वीट बनता है वो उतना उंच पद भी उसके आधार पर प्राप्त करता है तो बाबा कहते हैं कि स्वीटेश्ट वह हैं जो बहतों का कल्याण करते हैं बाप भी स्विटेष्ट है ना, तब तो सब उनको याद करते हैं, कोई शहद या चीनी को ही स्विटेष्ट नहीं कहा जाता, मनुष्य की चलन पर भी ये कहा जाता है, कहते हैं ना ये स्वीट चैल्ड, यानि मीठा बच्चा है, सत्युग में कोई भी शैतानी बात नहीं होती, इतना उचपद जो पाते हैं, तो जरूर यहाँ पूर्शार्ट किया है, तो बाबा कहते हैं, कि तुम अभी नई दुनिया को जानते हो, तुमारे लिए तो जैसे कल नई दुनिया सुखदाम होंगी, अब मनुष्यों को तो य पता ही नहीं कि शान्ती कब थी, कहते हैं कि विश्व में शान्ती हो, अब तुम बच्चे जानते हो कि विश्व में शान्ती थी, तो अभी फिर से स्थापन कर रहे हो, अब ये सभी को समझाएंगे कैसे, तो ऐसी ऐसी पॉइंट्स निकालनी चाहिए, जिसकी बहुत चाहन बटाना है मनुष्यों को, क्या चाहना है कि विश्व में शांती हो, इसके लिए फिर रडी मारते रहते हैं, क्योंकि अशांती बहुत है, तो यह लक्षमी नाराण का निदित्र सामने देना है और फिर बताना है कि इनकाогल छब राज्य था तो विश्व में शान्ती थी, और उनको ही heaven, duty world कहते हैं, वहाँ विश्व में शान्ती थी, आज से 5000 वर्ष पहले की बात है, ये तो और कोई नहीं जानते, अब ये है मुख्य बात, सभी आत्माएं पुकारती हैं, कि यहाँ विश्व में शान्ती चाहिए, तो तुम यहाँ विश्व में शान्ती स्थापन करने का पुर्शार्थ कर रहे हो, जो विश्व में शान्ती चाहते हैं, उन्हें तुम सुनाओ, कि भारत में ही शान्ती थी, जब भारत स्वर्ग था, तो शान्ती थी, अब नर्क है, तो नर्क माना कलाई युग में अशान्ती है, क्योंकि धर्म अनेक है, माया का राज्य है, और भक्ती का भी पॉम्प है, दिन प्रती दिन व्रिद्धी होती ही जाती है, मनुष्य भी मेले मलाखडे आदी पर जाते हैं, तो समझते हैं, जरूर कुछ सचोगा, अभी तुम समझते हो, उनसे कोई पावन नहीं बन सकते हैं, पावन बनने का रास्ता मनुष्यों को कोई भी बता न सके, क्योंकि पतीत पावन एक ही बाप है, दुनिया एक ही है, सिर्फ नई और पुरानी, ऐसे कहा जाता है, नई दुनिया में नया भारत, नई दहली कहते हैं, नई होनी है, जिसमें फिर नए राज्य होगा, अब यहां पुरानी दुनिया में पुराना राज्य है, पुरानी और नई दुनिया किसको कहा जाता है, यह भी तुम जानते हो भक्ती का भी कितना बड़ा प्रस्ताव है इसको कहा जाता है अज्ञान ज्ञान सागर एक बाप है बाप तुमको ऐसे नहीं कहते कि राम राम कहो वा कुछ करो नहीं बाप तो बच्चों को समझाते हैं तो बच्चों को समझाया जाता है कि वर्ल्ड की हिस्ट्री जोग्रफी कैसे रिपिट होती है ये एजुकेशन तुम पढ़ रहे हो इसका नाम ही है रूहानी एजुकेशन स्प्रिच्यूल नौलेज इनका अर्थ भी कोई नहीं जानते ग्यान सागर तो एक ही बाप को कहा जाता है वो है स्प्रिच्यूल नौलेज फुल फादर तो बाप रूहों से बात करते हैं तुम बच्चे भी समझते हो कि रूहानी बाप हमें पढ़ाते हैं और ये है स्प्रिच्यूल नौलेज रूहानी नौलेज को ही spiritual knowledge कहा जाता है आगे अब मीठे मीठे बाप दादा कहते हैं कि तुम बच्चे जानते हो कि परम पिता परमात्मा बिंदी है और वो हमको पढ़ाते हैं हम आत्माएं पढ़ रही हैं ये हमें भूलना नहीं चाहिए हम आत्मा को जो knowledge मिलती है फिर हम वो दूसरी आत्माओं को देते हैं और ये याद तब ठहरेगी जब अपने को आत्मा समझ कर बाप की याद में रहेंगे याद में बहुत कच्चे हैं जट देह अभिमान आजाता है देही अभिमानी बनने की practice करनी है हम आत्मा इनको सोदा देते है हम आत्मा व्यापार करते है तो अपने को आत्मा समझ आत्मा को ज्ञान है के हम यात्रा पर है कर्म तो करना ही है बच्चों आदि को भी संभालना है दंदा दोरी भी करना है धंदे आदी में ये याद रहे कि हम आत्मा हैं ये बड़ा मुश्किल है तो बाप कहते हैं कोई भी उल्टा काम कभी नहीं करना सबसे बड़ा पाप है विकार का वही बड़ा तंग करने वाला है अभी तुम बच्चे पावन बनने की प्रतिग्या करते हो उनको उनका ही यादगार कौन सा त्योहार है ये राखी बंधन है आगे तो पाई पैसे की राखी मिलती थी ब्रामन लोग जाकर राखी बांदेते थे आजकल तो राखी भी कितनी फैसनेबुल बनाते हैं वास्तव में है अभी की बात तुम बाप से प्रतिग्या करते हो कि हम कभी विकार में नहीं जाएंगे आप से विश्व का मालिक बनने का वर्सा लेंगे बाप कहेंगे 63 जन्मतो विशय वैतरनी नदी में तुम बच्चों ने गोते खाए और तुमको क्षिर सागर में ले चलते हैं सागर कोई है नहीं भेट में कहा जाता है क्यानि तुलना में बताया जाता है तुमको शिवालय में ले जाते हैं वहां अथा सुक है कहां की बात ओ रही है सत्युग की अभी यह तुमारा अंतिन जन्म है तो मीथे मीथे बाप दादा कहते हैं हे आत्माएं पवित्र बनो क्या बाप का जहना नहीं मानेंगे इश्वर तुमारा बाप कहता है मीठे बच्चे विकार में नहीं जाओ जन्म जन्मानतर के पाप सिर पर है मुझे याद करने से ही वो भस्म होंगे कल्प पहले भी तुमको मैंने सिक्षा दी थी तो बाप गैरंटी तब करते हैं जब तुम ये गैरंटी करते हो कि बाबा हम आपको ही याद करते रहेंगे इतना याद करते रहो जो शरीर का भान न रहे सन्यासियों में भी कोई-कोई तीखे बहुत पक्के ब्रह्म ज्यानी होते हैं वह भी ऐसे बैठे-बैठे शरीर छोड़ते हैं यहां तुमको तो बाप समझाते हैं पावन बन करके जाना हैं वह तो अपनी मत पर चलते हैं ऐसे नहीं कि वह शरीर छोड़कर कोई मुक्ती जीवन मुक्ती में जाते हैं नहीं आते फिर भी यहां ही हैं परन्तु उनके फॉलवर्स समझते हैं कि वह निर्वान में गया बाप समझाते हैं एक भी वापस जा नहीं सकता काइदा ही नहीं जाड वृद्धी को जरूर पाना है तो अभी तुम संगम युग पर बैठे हो और सब मनुष्य हैं कलय युग में तुम दैवी संप्रदाय बन रहे हो जो तुमारे धर्म के होंगे वह तो आते जाएंगे अब देवी देवताओं का भी यहां बदली होकर और धर्मों में कन्वर्ट हो गए है फिर निकल आएंगे नहीं तो वहां जगह कौन भरेंगे जरूर वह अपनी जगह भरने फिर आ जाएंगे तो यह बहुत महीन बाते हैं बहुत अच्छे अच्छे भी आएंगे जो दूसरे धर्म में कन्वर्ट हो गए हैं तो फिर अपनी जगह पर वह आ जाएंगे तुमारे पास मुसल्मान आदी भी तो आते हैं न तो बड़ी खबरदारी भी रखनी पड़ती है जट जाच करेंगे कि यहां दूसरे धर्म वाले कैसे जाते हैं इमर्जंसी में तो बहुतों को पकड़ते हैं फिर पैसे मिलने से छोड़ भी देते हैं जो कल्प पहले हुआ है तुम अभी देख रहे हो कल्प आगे भी ऐसे हुआ था तुम अभी मनुष्य से देवता उत्तम पुरुष बनते हो ये है सर्वोतम ब्रामनों का कुल इस समय बाप और बच्चे रूहानी सेवा पर है कोई गरीब को धन्वान बनाना ये रूहानी सेवा है बाप कल्यान करते हैं तो बच्चों को भी मदद करनी चाहिए वह बहुत उंच चड़ सकते हैं तुम बच्चों को पुर्षार्थ करना है लेकिन चिंता नहीं करनी है क्योंकि तुम्हारी रेस्पॉंसिबिलिटी बाप के उपर है पुर्षार्थ जोर से कराया जाता है फिर जो फल निकलता है समझा जाता है कि कल्प पहले मिशल तो बाप बच्चों को कहते हैं बच्चे फिक्र मत करो सेवा में मेहनत करो नहीं बनते तो क्या करेंगे इस कुल का नहीं होगा तो तुम भला कितना भी माथा मारो कोई कम तुमारा माथा खपाएंगे कोई जास्ती खपाएंगे बाबा ने कहा है जब दुख बहुत आता जाएगा तो फिर आएंगे तुमारा व्यर्थ कुछ भी नहीं जाएगा तुमारा काम है राइट बताना शिव बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुमारे विकर्म विनाश होंगे ऐसे बहुत कहते हैं कि भगवान है जरूर है महा भारत लड़ाई के समय भगवान था सिर्फ कौन सा भगवान था उसमें मुझ गए है अब कृष्ण तो हो न सके कृष्ण उस ही फीचर्स से फिर सत्युग में ही होगा हर जन्म में फीचर्स बदलते जाते हैं स्रिष्टी अब बदल रही है पुराने को नया अब भगवान कैसे बनाते हैं वह भी कोई नहीं जानते तुमारा आखिर नाम निकलेगा स्थापना हो रही है फिर ये राज्य करेंगे विनाश भी होगा एक तरफ नई दुनिया और एक तरफ पुरानी दुनिया ये चित्र बड़ा अच्छा है कहते भी हैं कि ब्रह्मा द्वारा स्थापना शंकर द्वारा विनाश परंतो समझते कुछ भी नहीं मुख्य चित्र है त्रिमूर्ती का उंच ते उंच है शिव बाबा तुम जानते हो कि शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा हमको याद की यात्रा सिखला रहे हैं तो बाबा को याद करो योग अक्षर जरा डिफिकल्ट लगता है याद अक्षर बहुत सहज है बाबा अक्षर बहुत लवली है तुम को खुद ही लज्जा आएगी कि हम आत्माएं बाप को याद नहीं कर सकती हैं जिन से हमको विश्व की बादशाही मिलती हैं तो आप ही लज्जा आएगी बाप भी कहेंगे तुम तो बे समझ हो बाप को याद नहीं कर सकते हो तो वर्षा कैसे पाएंगे विकर्म विनाश कैसे होंगे तो तुम आत्मा हो और मैं तुमारा परम पिता परमात्मा अविनाशी हो ना तो तुम चायते हो कि हम पावन बन सुख दामने जाएं, तो स्रीमत पर चलो, मुझे बाप को याद करो, तो विकर्म विनाश होंगे, याद नहीं करेंगे, तो विकर्म विनाश कैसे होंगे? अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लदे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का, याद प्यार और गुद मॉर्निंग, रूहानी बाप की, रूहानी बच्चों को, नमस्ते हम रूहानी बच्चों का, रूहानी बाप दादा को, याद प्यार, गुद मॉर्निंग, और नमस्ते, नमस्ते तो धारना के लिए मुख्य दो बातें, नमबर एक है, हर प्रकार से पुरुशार्थ करना है, बाबा कहते हैं, फिकर नहीं, चिंता नहीं, क्योंकि हमारा responsible स्वयम बाप है, हमारा कुछ भी व्यार्थ नहीं जा सकता, नमबर दो है, बाप समान बहुत बहुत स्वीट बनना है, अनेकों का कल्यान करना है, इस अंतिम जन्म में पवित्र जरूर बनना है, दंदा आदी करते, अभ्यास करना है, कि मैं आत्मा हूँ, वर्दान है आज का, साइलेंस की शक्ती द्वारा, सेकंड में, मुक्ती और जीवन मुक्ती का अनुभो कराने वाले, विशेश आत्मा भव, बाप कहते हैं, विशेश आत्माओं की लास्ट विशेश्ता है, कि सेकंड में, किसी भी आत्मा को, मुक्ती और जीवन मुक्ती के अनुभवी बना देंगे, सिर्फ रास्ता नहीं बताएंगे, लेकिन एक सेकंड में, शान्ती का वा अतिंद्रिय सुख का अनुभव कराएंगे, जीवन मुक्ती का अनुभव है सुख और मुक्ती का अनुभव है शान्ती, तो जो भी सामने आए, वो सेकंड में इसका अनुभव करे, जब ऐसी स्पीड होंगी, तब साइन्स के ऊपर साइलेंस की विजय देखते हुए, सब के मुख से वा वा की आवाज निकलेगी, और प्रत्यक्षता का दृष्य सामने आएगा, स्लोगन है आज का, बाप के हर फर्मान पर स्वयम को कुर्बान करने वाले सच्चे परवाने बनो, अच्छा, ओम, शान्ती.